सब्र का फल मीठा होता है, ये हमने कितने बार सुना है। आप सबने भी सुना होगा, मैंने भी बहुत बार सुना है, परंतु सब्र का फल इतना ज़्यादा मीठा होता है, ये मुझे जनवरी 2021 में पता चला। जनवरी 2021 का वो दिन मैं अपने घर पर हरियाणा में ही था, क्योंकि पहाड़ों पर बहुत ज़्यादा सर्दी होने के कारण इधर शिफ्ट हो जाते थे। तो मैं वहाँ आराम से बैठा हुआ अपना काम कर रहा था। तभी फ़ोन आता है और जो मेरी मदर थी वो मुझे फ़ोन पकड़ा देती हैं कि तुमसे कोई बात करना चाहता है, तो मैंने फ़ोन ले लिया। तो दूसरी तरफ एक अंकल थे, रावत अंकल, जिन्हें हम रावत अंकल के नाम से जानते थे। ये जो रावत अंकल थे, या कह सकते हैं कि ये अभी भी हैं, तो जो ये रावत अंकल हैं, ये मेरे पिताजी के साथ कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी के अंदर नौकरी किया करते थे। 2006 में मेरे फादर रिटायर हो गए थे कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी से। पहले वो आर्मी में जॉब करते थे, आर्मी से रिटायर होने के बाद उन्हें फिर से कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी के अंदर जॉब मिल गई थी, क्योंकि अगर आप आर्मी से ठीक ठाक फिट एकदम से रिटायर होते हैं तो कई ऑप्शंस होते हैं आपके पास आगे भी जॉब करने के। तो मेरे पिताजी को नौकरी मिल गई थी कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी के अंदर। तो जब मैं वहाँ पर रहता था, कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी में ही मकान मिला हुआ था हमें, तो इन अंकल से, रावत अंकल से बहुत बात होती थी। खैर, जो पहाड़ी लोग हैं, चाहे वो हिमाचल से हों या फिर अपने उत्तराखंड से हों, ये लोग बहुत जॉब्स करते हैं प्लेन्स के अंदर। दिल्ली में आप देख लीजिए, नोएडा में देख लीजिए, हर जगह प्लेन एरिया में आपको पहाड़ी ज़रूर मिलेंगे और ख़ासकर गवर्नमेंट जॉब्स के अंदर काफ़ी ज़्यादा लोग मिलेंगे। तो जो रावत अंकल हैं, उन्होंने मुझसे बात की, मुझे बड़ा अच्छा लगा उनसे बात करके, क्योंकि मेरे पिताजी के साथ अक्सर वो आया करते थे। यहाँ पर मैं अपने लिसनर्स को थोड़ी सी ये बात भी बताना चाहता हूँ आज। खैर, हमारी एक फैमिली अब बन गई है, आप लोग सारी मेरी फैमिली है। तो जो मेरे पिताजी थे वो एक्सपायर हो गए थे सन 2012 में ही। तो उनके साथ जो भी यादें जुड़ी हुई थी, उनके जो दोस्त थे जिनसे हम मिले थे, जिनको मैं अंकल कहता था, जिनको चाचा ताऊ ये भी कहा करते थे, तो उनसे अब अगर बात होती है तो एक बहुत अच्छा फील होता है, एक फादरली फीलिंग आती है कि हाँ, जो पिताजी के साथ ही उस समय थे तो आज हमसे बात करते हैं तो बहुत अच्छा लगता है। खैर, ऐसे बहुत कम लोग होते हैं। तो उनसे जब मैं फ़ोन पे बात कर रहा था तो उन्होंने मुझसे पूछा कि तुम्हारी मदर ने बताया कि तुम कुछ किताब विताब लिख रहे हो। तो मैंने कहा नहीं अंकल, ऐसा तो नहीं है कि मैं किताब लिख रहा हूँ, परंतु मैं सोच रहा हूँ कि कुछ करूँ इस फील्ड में या कुछ अलग करने की कोशिश है। तो उन्होंने कहा कि ये तो बहुत अच्छी बात है, तो किस तरीके की किताब तुम लिख रहे हो? तो मैंने कहा नहीं, मैं किताब लिखने का भी मेरा प्लान नहीं है, लेकिन मैं इंसिडेंट्स जो भी हुए हैं हिस्ट्री में वो सब कुछ कलेक्ट कर रहा हूँ, कहीं-कहीं से जाकर कहानियाँ कलेक्ट कर रहा हूँ, वाइल्ड लाइफ से रिलेटेड कहानियाँ कलेक्ट कर रहा हूँ। तो उन्होंने कहा कि तो इसी उसमें तो मैंने उनसे कहा कि मेरी तुमसे बात करा दें, क्योंकि जो चीज़ तुम ढूंढ रहे हो, ये तो वही बात हुई कि वो चीज़ तुम्हारे सामने है और तुम्हें पता भी नहीं। तो मैंने कहा कि अंकल तो ऐसा मेरे सामने क्या है, आप मुझे बताएं। तो उन्होंने कहा कि बेटे देखो, मैं जिस जगह से आता हूँ, अब मेरी उम्र 80 साल की हो गई है, तो जो चीज़ें, जो कहानियाँ मैं अपने दादा और अपने पिता से सुनकर बड़ा हुआ हूँ, वो मैं तुम्हें बताना चाहता हूँ। तुम भी मेरे बेटे की तरह ही हो, तो क्यों ना तुम मेरे पास आ जाओ और मैं तुम्हें एक ऐसी चीज़ बताऊं जो शायद तुमने ना तो कभी सुनी होगी और ना ही किसी और ने इसके बारे में तुमसे कभी जिक्र किया होगा। तो मैंने कहा कि अंकल ये तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन आप हैं कहाँ पर? उन्होंने मुझे बताया कि वो उस समय ऋषिकेश में थे, क्योंकि वो वहाँ से ऊपर से सब कुछ अपना बेचकर ऋषिकेश आ गए थे, क्योंकि ऋषिकेश से सब कुछ पास था, प्लेन एरियाज पास थे, क्योंकि 80 साल की उम्र में आप इतना ज़्यादा ठंड के अंदर इतनी हाइट पर नहीं रह सकते, तो इसलिए वो ऋषिकेश शिफ्ट हो गए थे। तो मैंने कहा कि अंकल ये तो बहुत अच्छी बात है, आप ऋषिकेश आ गए हैं तो कोई दिक्कत ही नहीं है, मैं गाड़ी लेता हूँ और आ जाता हूँ आपके पास। तो उन्होंने मुझे मना कर दिया कि बेटा देखो, अभी तो अगर तुम आओगे भी 4-5 घंटे का तुम्हारा सफ़र है, तो मैं नहीं चाहता कि तुम लेट यहाँ पर पहुँचो, क्योंकि ट्रैफिक का मामला है, तो तुम्हारी मदर भी चिंता करेगी, तो तुम अगले दिन सुबह आ जाना। तो मैंने उनसे यही बोल दिया कि ठीक है अंकल, मैं अगले दिन सुबह आ जाऊँगा। अब दोस्तों पूरी रात, पूरी रात मैं ये सोचता रहा कि ऐसा क्या वो मुझे बताने वाले हैं, ऐसा क्या उनके पास डेटा है जो वो मुझे देने वाले हैं, ऐसी कौन सी कहानी है जो उन्होंने सुनी है, जो वो सुन सुनकर बड़े हुए हैं। तो मैं बड़े उत्सुकता से वेट करता रहा। अब यही तो सब्र था, पूरी रात वेट करना कि अगले दिन आपको ऐसे किसी व्यक्ति से मिलना है, और वो भी इतनी दूर जाकर। जनवरी का महीना था, सर्दी भी थी। अगले दिन मैं सुबह सुबह जल्दी उठ गया, फ्रेश हुआ, पानी वानी पी, मम्मी ने चाय वगैरह बनाकर मुझे दे दी और गाड़ी मैं लेकर निकल पड़ा। धुंध थी लेकिन धीरे धीरे चलाता रहा। दोपहर को लगभग 1:30 बजे के करीब मैं पहुंच गया था ऋषिकेश। उसके बाद जो उन्होंने एड्रेस दिया था उस एड्रेस पर पहुंचा। अंकल जी काफ़ी चेंज हो गए थे पहले से, काफ़ी अब बूढ़े लग रहे थे, क्योंकि वो मेरे फादर से भी काफ़ी बड़े थे। जिस समय वो मुझे मिले थे बहुत छोटा था मैं, तो तब भी वो काफ़ी बड़े थे। तो वहाँ जब पहुँचा, उनके पैर को हाथ लगाया, उन्होंने गले से लगा लिया, बहुत अच्छा लगा। ऐसी मेमोरीज जब बनती हैं, जब पुराने ऐसे किसी लोग से आप मिलते हैं तो बहुत ज़्यादा दिल को सुकून मिलता है। खैर, वहाँ पर दोपहर का खाना खा गया और शाम की चाय पी गई। उसके बाद अंकल ने बोल दिया कि ये सब कुछ जो मैं तुम्हें बताने वाला हूँ, ये मैं रात को तुम्हें बताऊंगा, क्योंकि अभी तो दिन में और भी काम काफ़ी सारे रहते हैं, तो तुम आराम कर लो और रात को डिनर के बाद मैं तुम्हें सारी की सारी जो चीज़ है वो बता दूंगा। तो मैंने कहा ठीक है अंकल।
समय बीतता रहा, मेरी उत्सुकता और भी ज़्यादा बढ़ती रही। रात का खाना सबने वहाँ पर बैठकर खाया। ऋषिकेश एक बहुत ही खूबसूरत जगह है, अगर आपको पता है, आप वहाँ पर गए हैं। आसपास का एरिया भी काफ़ी फॉरेस्ट से घिरा हुआ है और सर्दियाँ तो थी ही, तो काफ़ी अच्छा मौसम उस समय हो रखा था। रात के समय रात के समय हमने एक तसले के अंदर थोड़ी सी आग जलाई, कुर्सियाँ उसके आजू बाजू लगाई और उन्होंने इंसिडेंट को शुरू कर दिया। अब इतने दिन की उत्सुकता, इतना ज़्यादा मैं क्यूरियस था कि वो क्या बताने वाले हैं। उन्होंने शुरुआत कर दी। वो मुझे बोले कि बेटा देखो, अल्मोड़ा के पास एक गांव पड़ता था सिनरी। सिनरी गांव में जो मेरे दादा थे वो रहते थे। हम लोग भी उस समय वहीं रहा करते थे। उसके बाद जॉब्स लग गई, बाहर आकर निकल गए हम लोग सब के सब। तो 80 साल की उनकी उम्र थी 2021 के अंदर, यानी कि लगभग 1946 में वो 5 वर्ष के थे। ये जो मेरे रावत अंकल थे 1946 में 5 वर्ष के थे और 5 वर्ष की उम्र से ही इनके दादा ने इनको इस इंसिडेंट के बारे में बताना शुरू किया था। जब ये 5 वर्ष के थे तो जो इनके दादा थे वो लगभग 70-75 वर्ष के थे और उनका जो जन्म हुआ था उस अकॉर्डिंग वो 1871 में हुआ होगा, जो कि मैंने अपनी कैलकुलेशंस लगाई वहीं पर बैठकर। कैलकुलेटर मेरे हाथ में हमेशा होता था, एक कॉपी पेन होता था जिससे मैं सारी डेट्स मार्क करता जाता था। तो 1871 में ये रावत अंकल जो थे इनके दादाजी का जन्म हुआ। जी हाँ, और जब वो 12 साल के थे तो ये घटना उनके गांव में एक व्यक्ति था ज्ञानचंद, उसके साथ हुई थी। और गांव भी क्या था, 3-4 घरों का तो गांव था, मान के चलिए कि एक परिवार ही था। तो ज्ञानचंद भी इन्हीं की कम्युनिटी का था। और जब ये 12 वर्ष के थे तो इसका मतलब समय था 1883 का, यानी कि 1883, 1883। जी हाँ, अब यहां से कहानी शुरू होती है। 1883 एक छोटा सा गांव अल्मोड़ा में पड़ने वाला या उसके बिल्कुल करीब पड़ने वाला, घने जंगलों से घिरा हुआ सिनरी गांव। सिनरी गांव के अंदर ये रावत अंकल के दादाजी, इनका परिवार रहता था और साथ ही रहता था ज्ञानचंद का परिवार। जो ज्ञानचंद था, ज्ञानचंद बेसिकली एक चरवाहा था। वहां पर 3-4 घर थे तो उसमें इनका घर था। वो अपनी बकरियां, भेड़ें ये चराता था, उसी से ही अपना जीवन व्यतीत करता था, क्योंकि 1883 के अंदर आप समझ सकते हैं कि किस प्रकार की अपॉर्चुनिटीज़ रही होंगी, जॉब्स वगैरह तो नहीं थी, किसी किसी को कोई जॉब मिल जाती थी अंग्रेजी सरकार के अंदर। और बहुत सारे लोग फॉरेस्ट के ऊपर ही, फॉरेस्ट का जो रिसोर्सेज होते हैं इनके ऊपर ही अपना सारा का सारा जीवन व्यतीत करते थे। ज्ञानचंद उन्हीं में से एक था।
उसके पास कई सारी भेड़ बकरियां और एक ख़ास चीज़ उसके पास थी, वो थी एक भोटिया जो फीमेल डॉग थी। वो फीमेल डॉग लेकर आया था कि मैं इसकी ब्रीडिंग कराया करूँगा, जो बच्चे होंगे और उन बच्चों से फिर आके उनको किसी को दिया करूँगा, क्योंकि उस समय भोटिया डॉग्स की काफ़ी डिमांड थी। खैर आज भी है, क्योंकि लोगों के पास भेड़ बकरियाँ होती थी, जंगली जानवर बहुत घूमते थे, तो वो प्रोटेक्ट करती हैं जो भोटिया डॉग्स होते हैं। आपने देखे होंगे यूट्यूब के ऊपर भी बहुत सारे चैनल्स हैं। तो जो ये ज्ञानचंद था, ज्ञानचंद अपनी इस फीमेल डॉग को साथ रखता, जो इसका पूरा का पूरा हर्ड था, जो पूरा का पूरा इनका जो जत्था था भेड़ बकरियों का, ये सब लोग साथ ही चला करते थे। तो ये व्यक्ति सुबह जाता और कई बार तो शाम को ही आ जाता, कई बार ये अगले दिन या उससे अगले दिन भी आता। दूर दूर तक ये लोग जाते थे। कुछ समय से ये लोग अकेले ही जाते थे, क्योंकि जो इनकी फीमेल डॉग थी उसको बच्चे होने वाले थे। तो उसके बच्चे हुए, सात आठ पपीज़ उसने दिए। पपीज़ देने के बाद एक महीना उसने खूब रच कर उन पपीज़ को दूध पिलाया, लेकिन कड़ी सर्दी होने के कारण और जो ये फीमेल डॉग थी, गांव के अंदर ऐसा ही होता है कि जल्दी ही बच्चे हो जाएं इसके, इस प्रकार से कम उम्र में ही जो है उनके बच्चे बच्चे करा दिए जाते हैं। तो उसकी जो फीमेल डॉग थी उसकी उम्र भी ज़्यादा नहीं थी, लगभग एक साल की ही वो थी। तो वो इतना लोड नहीं ले पाई और उसके जो बच्चे थे वो धीरे धीरे मरने लगे, क्योंकि आज के समय में भी बहुत सारी बीमारियां हैं। बीमारियां तो तब भी इतनी ही थी, परंतु आज थोड़ी मेडिकल फैसिलिटीज़ मिल जाती हैं, उस समय नहीं होती थी। तो इनकी जो फीमेल डॉग थी उसके बच्चे धीरे धीरे मरने लगे। एक महीना उसने काफ़ी दूध उनको पिलाया, लेकिन उसके बाद कोई भी बच्चा नहीं बच सका। इन्होंने बताया रावत अंकल ने कि जो उस समय उनके दादा ने बताया था कि जो ज्ञान चंद था, ज्ञानचंद इतना दुखी रहता क्योंकि जैसे ही उसके बच्चे मरते उसका शोक मनाती थी वो भोटिया जो फीमेल डॉग थी। वो कैसे मनाती थी मैंने उनसे पूछा, तो उन्होंने बताया कि मान लो उसके चार बच्चे थे, तो एक दिन एक बच्चा मर गया, तो वो बैठी रहती और उसकी जो बॉडी थी बच्चे की वो सामने पड़ी रहती। वो सुबह से शाम तक उसको देखती। जब उसे यकीन हो जाता कि ये बिल्कुल हिलडुल नहीं रहा, ये अब मर चुका है, वो उसे उठाती और एक अप्रोप्रिएट जगह पर जाकर जंगल में दबा कर आती। ये उसकी हैबिट बन गई थी। मतलब ऐसा नहीं कि मरे हुए बच्चे उसके इधर उधर पड़े हुए हैं, वो सड़ रहे हैं, नहीं, सभी बच्चों को वो दबा कर आती। दोस्तों, अब मैं आपको क्या कहूँ, जिस फार्म में मैं रहता हूँ, हरियाणा में जो मेरा गांव है, हमारे ही इस फार्म के बाहर ऐसे ही एक स्ट्रे फीमेल डॉग ने बच्चे दिए थे। दो तीन महीने के बाद तीन चार बच्चे उसके मर गए। हर दूसरे तीसरे दिन एक बच्चा मर जाता था बीमार होकर। ये मैंने अपनी आंखों से देखा है। मैं चाहता था कि मैं ये चीज़ आप लोगों को बताऊं, लेकिन कोई अप्रोप्रिएट इस प्रकार का इंसिडेंट नहीं मिल रहा था, लेकिन आज मिल गया है।
उस फीमेल डॉग ने अपने मरे हुए बच्चों को उठा उठा कर अपने मुंह में अलग अलग दूर दूर जाकर खेतों में दबाया। ये मैंने अपनी आंखों से देखा। मैं हैरान हो गया था कि कितना दिमाग होता है इन जानवरों के अंदर। हम कह देते हैं कि ये जानवर हैं, लेकिन दोस्तों ये बहुत समझदार होते हैं, बहुत इमोशनल भी होते हैं। बहरहाल हम अपनी इस इंसिडेंट के ऊपर वापस आते हैं, इस कहानी के ऊपर वापस आते हैं। तो जो ज्ञानचंद था, ज्ञानचंद ने ये सारा का सारी चीज़ जब हो रही थी तो उस गांव के सभी लोग इस चीज़ को देखते थे, जिसमें ये रावत अंकल के दादा भी थे। इन्होंने भी देखा कि जो वो फीमेल डॉग थी वो सारा दिन बैठी रहती और शाम होते ही, रात होने से पहले वो उस मरे हुए बच्चे को उठाती और कहीं दबा कर आ जाती। उसके बाद बहुत दुखी वो रहती, रात में उसके रोने की आवाज़ भी सुनी जा सकती थी, इतनी ज़्यादा इमोशनल थी वो। खैर एक एक करते करते उसके चारों बच्चे मर गए थे बीमारी के कारण। सर्दी लग गई किसी को, किसी को कुछ हो गया, किसी को कुछ हो गया। अब ये जो भोटिया फीमेल डॉग थी ये उनके साथ कहीं पर भी नहीं जाती थी, क्योंकि शायद काफ़ी ज़्यादा एक मेंटल ट्रॉमा से गुजर रही थी कि सारे बच्चे उसके मर गए। पहली बार तो उसको बच्चे हुए थे। अब एक रोज़ की बात है, उन्हें कहीं दूर जाना था भेड़ बकरियों को लेकर। इस बात को हुए भी अभी तीन चार दिन ही हुए थे उसके जो बच्चे मरे थे। उसके गले में इन्होंने घंटी डाली हुई थी, एक पट्टा कीलों वाला और बीच में घंटी थी। अच्छी खासी वो हैवी डॉग थी। तो जब इनका जो पूरा का पूरा जत्था भेड़ बकरियों का और ज्ञानचंद जी वहाँ से निकलते हैं फॉरेस्ट के लिए, अंदर जंगलों के लिए, तो देखते हैं कि जो उनकी फीमेल डॉग थी उसकी घंटी बज रही है, इसका मतलब वो आ रही है। तो वो रुक जाते हैं। थोड़ी देर के बाद देखते हैं कि वो डॉग जो थी वो आके सबसे आगे आकर खड़ी हो जाती है, क्योंकि वो ऐसे ही चलती थी, रास्ता दिखाती हुई। उसकी हैबिट थी, एक शेफर्ड डॉग जो होता है, हिमालयन शेफर्ड आप कह लीजिए इंग्लिश भाषा में, तो ये हिमालयन शेफर्ड डॉग ही होते हैं। तो ये चल पड़ी, सारा का सारा जत्था इसके पीछे, जो ज्ञानचंद जी थे वो भी इसके पीछे। अब ये अपने इस सिनरी गांव से लगभग दस पंद्रह किलोमीटर अंदर चले जाते थे। इनकी हैबिट थी, और ये एक व्यक्ति नहीं जाता था, तीन चार लोग होते थे, जत्था होता था पूरा, उसमें भेड़ बकरियां और ये इनका भोटिया डॉग भी। तो ये लोग उस रोज़ भी बहुत अंदर भीतर तक चले गए। एक जगह जाकर सब बैठ जाते हैं, वहाँ जो भी खाना पीना ये लेकर आए थे वो खा रहे थे। इनकी जो भोटिया डॉग थी वो भी इनके साथ ही बैठी थी, उसे भी इन्होंने रोटी डाल दी थी। बाकी भेड़ बकरियां हरा घास चर रही थी। घना जंगल, एकदम सुनसान बियाबान जंगल, जहां परिंदा भी पर नहीं मारता था। इस प्रकार का घना जंगल था। और आप समझ सकते हैं कि अट्ठारह सौ तिरासी, 1883 का जंगल किस प्रकार का रहा होगा। मैं बार बार ये इमेजिन करने को कहता हूँ, लेकिन अब तो आप लोग इमेजिन कर ही लेते होंगे। एकदम गुप्त अंधेरा, जैसे इस समय आप स्टोरी सुन रहे हैं, आपके घर के बाहर अंधेरा है। जो लोग गांव में या फिर जंगल के पास वाले एरिया में रहते हैं, मैं उनकी बात कर रहा हूँ। जो लोग दिल्ली बॉम्बे में रहते हैं, बाहर तो अभी बहुत ट्रैफिक होगा, मैं उस ट्रैफिक की बात नहीं कर रहा। खैर, बहुत अंधेरा, एकदम घना ये जंगल था। और वहाँ पर ज्ञानचंद जी ने एक चीज़ ऑब्जर्व की कि जब ये खाना खा रहे थे तो एकदम से ये जो फीमेल डॉग थी ये उठती है और तेज़ी से तेज़ी से भाग कर जाती है जंगल के एकदम अंदर। इन्हें लगता है कि कहीं कोई जंगली जानवर तो नहीं आ गया। हालांकि वो भौंकती नहीं, लेकिन सीधा भाग कर चली जाती है। उसके भौंकने की कोई आवाज़ नहीं आ रही थी। उस समय वो बुरकियां तोड़ ही रहे थे खाने की, तो उन्होंने सोचा कि दो चार रोटी तो खा लें पहले, उसके बाद देखते हैं वो कहाँ गई है। अगर कोई खतरा होगा तो कम से कम वो भौंकेगी तो है। उसके भौंकने की आवाज़ ही नहीं आती। दस पंद्रह मिनट हो गए थे। तो ज्ञानचंद जी उठते हैं, अपने सारे जो इनके भाई थे उनको बोलते हैं कि भाई चलो देख कर आते हैं, कहीं ऐसा तो नहीं कि किसी तेंदुए ने उसका गला दबा दिया हो। लेकिन तेंदुआ गला नहीं दबा सकता था, क्योंकि उसके गले में बड़ी बड़ी कीलों का जो पट्टा होता है, जो भूटिया डॉग्स के गले में बांधा जाता है, आप देख लीजिएगा यूट्यूब में भी वहाँ पड़े होंगे, तो वो बांधा हुआ था, तो उन्हें यकीन था। और अगर गर्दन नहीं दबाएगा और कहीं और काटेगा तो वो भौंकेगी तो ज़रूर। कोई भी आवाज़ नहीं हुई थी। लेकिन सबसे अच्छी चीज़ थी कि उसने गले में घंटी बांधी हुई थी। जैसे ही ये चारों के चार उठते हैं, भेड़ें वहीं चल रही थी, ये धीरे धीरे मूव करते हैं। तो उस जगह से लगभग डेढ़ सौ पौने दो सौ मीटर के करीब एक जगह पर हल्की हल्की घंटी की आवाज़ आ रही थी। टन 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 घंटी बज रही। अब इनको लगा कि यार वो क्या कर रही है वहां पर, वहां पर तो उसे होना नहीं चाहिए, वो तो हमेशा भेड़ बकरियों को एक मिनट के लिए भी नहीं छोड़ती, इस समय वो वहां पर क्या कर रही है। इनको बड़ा अचंभा हुआ। तो ये लोग चलते हैं उस डायरेक्शन में, चलते हैं चलते हैं चलते हैं, तो अब घंटी की आवाज़ और तेज़ हो रही थी। एकदम जब पाँच फीट की दूरी पर ये लोग पहुंचते हैं और वहां से झाड़ी हटाते हैं, दोस्तों आप इमेजिन नहीं कर सकते कि उन्होंने क्या देखा। ज्ञानचंद जी ने देखा कि जो भूटिया डॉग है, वो जो फीमेल डॉग थी, वो दूध पिला रही है और जो दूध पी रहा है वो कोई डॉग का बच्चा नहीं, कोई बिल्ली का बच्चा नहीं, बल्कि एक धारी वाले बाघ का बच्चा है, बहुत ही छोटा।
टाइगर का कब है जो उनकी भूटिया डॉग का दूध पी रहा था। ऐसा दृश्य ना तो उन्होंने कभी सपने में सोचा था, ना कभी किसी से सुना था, और ना ही देखने की तो खैर बात ही छोड़िए, जो उनके सामने हो रहा था। अब उन्होंने यही सोचा कि जो डॉग्स की सुनने की पावर होती है वो आपको पता है ह्यूमन से 28 टाइम्स ज़्यादा होती है। उसने कहीं ना कहीं इसकी कराहना सुन ली थी इस बच्चे की, इसलिए ये भाग कर गई। वहां जैसे ही भाग कर पहुंची, बच्चा भूखा था, इसका दूध आ रहा था, तो जैसे ही ये वहां पर पहुंची तो कुदरत दोस्तों ऐसी ही है, कुदरत अपने आप ही सब अरेंजमेंट कर देती है। तो जैसे ही वहां पर पहुंची, जो बाघ का जो बच्चा था उसे पता था कि दूध कैसे पीना है, वो तो फटाफट से चिपक गया अपनी इस नई कह लीजिए माँ के साथ। अब उनको डर लगने लगा कि भाई कहीं अगर इसकी बाघिन माँ आ गई तो तो सब खत्म कर देगी, सब कुछ तबाही कर देगी। तभी जो ज्ञानचंद जी थे, उनके इसी ग्रुप के अंदर एक और व्यक्ति थे जो कि उनसे भी बड़े थे, उनसे 15-20 साल बड़ा उनको एक्सपीरियंस था। तो उन्होंने कहा कि बेटा देखो, मैं तुम्हें एक बात बताता हूँ, फिक्र मत करो, इसकी माँ नहीं आएगी। तो उन्होंने पूछा कि क्यों नहीं आएगी? तो उन्होंने बताया कि ये जो बच्चा है इसे छोड़ा नहीं गया है, इसको इसकी माँ ने छोड़ा नहीं है, बल्कि इसकी माँ को इस कब से छीन लिया गया है। क्योंकि उस समय दोस्तों इलीगल पोचिंग्स बहुत ज़्यादा होती थी जंगलों के अंदर, बहुत ज़्यादा, हद से ज़्यादा। आप मानेंगे ही कि जो 19वीं शताब्दी थी, 19वीं शताब्दी से लेकर 20वीं शताब्दी के मध्य तक कहा जाता है कि 30-40 हज़ार बाघ थे। लेकिन 20वीं शताब्दी के मध्य के बाद अचानक से ये 30 40 50 हज़ार जो बाघ थे हिंदुस्तान के अंदर, इनकी संख्या 1800, 1000, 1500 ये क्यों रह गई? इसका कारण इलीगल पोचिंग्स थी। और यही चीज़ अठारह सौ तिरासी में वहाँ पर हुई थी। तो उन्होंने जो ज्ञान चंद जी के साथ बुजुर्ग व्यक्ति थे, उन्होंने यही बताया कि इस प्रकार से बाघिन कभी भी इतने छोटे बच्चे को नहीं छोड़ती, अगर छोड़ती भी है तो वहीं पर आसपास होती है, और अगर बाघिन आसपास होती तो ये भूटिया जो डॉग है ये बता देती पहले ही, और या फिर ये जो बकरियां हैं, भेड़ें हैं, ये वहां पर जाने से भी कतराती। इसका मतलब यहाँ पर कहीं पर भी दूर दूर तक बाघिन नहीं है। और जिस प्रकार से वो बाघ का जो कब था वो पड़ा हुआ था बहुत ही कमज़ोर हालत में, उसकी पसलियां दिख रही थी, बहुत ज़्यादा माल न्यूट्रिशन लग रहा था, वो एकदम स्किनी लग रहा था। तो किसी भी ऐसी बाघिन का बच्चा जो कि आसपास ही है, जो उसको कंटिन्यूसली रेगुलरली फीड कर रही है, वो इस हालत में नहीं हो सकता। इसका मतलब साफ था कि माँ को गए हुए या फिर माँ को मरे हुए काफ़ी समय हो गया है, और ये इतना भूखा था कि ये एकदम से दूध पीने लगा उस फीमेल डॉग का।
अब ये चीज़ तो बड़ी ही अजीबोगरीब थी। अक्सर जो मैंने लोगों से, मैं जितने लोगों से मिला हूँ, जिनसे मैंने इस प्रकार के इंसिडेंट्स के बारे में पता किया है, तो उन्होंने भी मुझे यही बताया है कि जो बाघिन होती है और जो उसके छोटे कब्स होते हैं वो अक्सर उसका हाइड आउट बता देते हैं। कहने का मतलब क्या है? कहने का मतलब ये है कि पुराने समय में जब इलीगल पोचर्स, इलीगल जो ये हंटर्स होते हैं, ये घात लगाकर बैठे रहते थे जंगलों में, पेड़ों के ऊपर, तो जो बाघ होता है या फिर बाघिन, जो जिनके पास बच्चे नहीं होते, वो बहुत ही समझदार होते हैं, वो कोई भी आवाज़ नहीं करते। लेकिन जो ये बच्चे होते हैं, जो कब्स होते हैं, ये अक्सर आवाज़ें कर देते हैं, जिससे पता चल जाता है कि यहाँ पर एक हाइड आउट है, यहाँ पर वो रह रहे हैं या यहाँ पर इनकी गुफा है। अक्सर बच्चे ठिकाना बता देते हैं। इसीलिए जो इस प्रकार की जो माएँ होती हैं, जो बाघिनें होती हैं, जिनके छोटे बच्चे होते हैं, उनको बहुत इजीली निशाना बनाया जा सकता है इलीगल पोचर्स के द्वारा। तो उन्होंने यही बताया कि उन्हें तो यही लग रहा है, बाकी ज्ञानचंद जी खुद समझदार हैं, अगर वो जो भी डिसाइड करेंगे तो हो जाएगा। तो ज्ञानचंद जी ने बोला कि मैं क्या इसमें डिसाइड करूंगा, मैं तो कुछ भी नहीं कर सकता, हमारा तो घर चलने का समय हो गया है, अब यहाँ से चलते हैं। तो उन्होंने अपनी फीमेल डॉग को बोला कि भाई चलो यहाँ से, उसको बुलाया जैसे भी वो पुचकार के बुलाते होंगे। फीमेल डॉग उस समय उस बच्चे को चाट रही थी, पूरा दुलार दे रही थी, क्योंकि उसके खुद के बच्चे तो मर चुके थे। उसे एक अपना बच्चा इनके अंदर, इस छोटे से कप के अंदर नजर आ रहा था। खैर, वो वहां से उठती है और अपनी जो हर्ड था उनका, भेड़ बकरियों का, उसके बीच में जाकर खड़ी हो जाती है। सब लोग चल पड़ते हैं, जा रहे थे अपने घर की तरफ, वहां से 10-15 किलोमीटर जाना था। तो अचानक से ये देखते हैं कि जो वो छोटा कब था वो भागता हुआ आ रहा है, वो इनके पीछे पीछे भेड़ों के बीच में चलने लगा। वो मानो कि उसे तो जाना ही है, इनके साथ ही जाना है। ये अब अजीब सी बात हो गई थी कि अब क्या कर सकते हैं। और ये जो इनकी फीमेल डॉग थी, ये फिर जाती उसके पास, उसे फिर चाटती और वहीं पर छोड़ती, फिर आ जाती कि ये यहीं पर रुक जाए, परंतु वो तो रुक ही नहीं रहा था। तो ज्ञानचंद जी को भी ये चीज़ बड़ी ही अद्भुत लगी। उन्होंने उस टाइगर के कब को अपनी गोद में उठा लिया और उसको ले आए अपने गांव सिनरी। सिनरी में जैसे ही लेकर आए, खैर तीन ही तो घर थे वहां पर, इतना हल्ला गुल्ला नहीं होता था। दोस्तों यही तो खूबसूरती थी पुराने ज़माने की। आज की डेट में तो किसी के घर कोई छोटा बच्चा पैदा हो जाए या कहीं कोई बर्थडे पार्टी हो तो लोग दूर दूर से बोलने लगते हैं कि अच्छा आज तो तुमने डीजे लगा लिया, हमें नहीं बुलाया, आज तो ये कर लिया वो कर लिया। समय बदल गया मेरे दोस्तों। तो खैर ये लोग सिनरी गांव पहुंचते हैं शाम के समय में। जो इनका बाड़ा था जिसके अंदर भेड़ बकरियां रहती थी, उसके पिछली साइड ही इन्होंने एक छोटा सा और चार दीवारी कर दी पराली की और लकड़ियों की, जिसके अंदर उस बच्चे को छोड़ दिया और ये जो इनकी फीमेल डॉग थी ये भी रहने लगी। अब वो खाना खाती इसे दूध पिलाती, खाना खाती इसे दूध पिलाती। ये कुछ समय में बाहर भी आने लगा। जो बड़ा इनका बेड़ा था, जो घर के बाहर इन्होंने पूरी की पूरी बाउंड्री की हुई थी, उसके अंदर खेलने लगा। कोई भी इस प्रकार का वहाँ पर शख्स नहीं था जो इस चीज़ को गलत ठहरा रहा था, क्योंकि आज के समय में तो बहुत चीज़ें होती हैं, आज थोड़ी ना आप ऐसे कर सकते हैं। परंतु उस समय जो ये रावत जी थे, रावत अंकल के जो दादा थे, जो उस समय 12 वर्ष की उम्र के थे, ये लोग भी उनके घर जाते, इस बच्चे को देखते, इसे गोद में भी उठाते, इसे दूध भी कई बार पिलाया जाता। तो उस समय का जो माहौल था वो दोस्तों आज के माहौल से ज़मीन आसमान का अंतर था। आज हम लोग कमियां निकालते हैं, आज हम लोग हर चीज़ में कुछ ना कुछ खामी, चाहे कोई भी चीज़ कितनी भी ठीक हो, कितनी भी अच्छी हो, उसमें भी कमी खामी निकालना ये हमारे अंदर आ गया है। एक क्रिटिक की नज़र से हर चीज़ को देखना ये हमारे अंदर आ गया है, जो कि बहुत गलत है। इसीलिए प्रोग्रेस ढंग से नहीं कर पाते कई लोग। अगर हम बहुत ही नॉर्मल माइंड से हर चीज़ को एक भगवान की देन या फिर नेचुरल ब्यूटी समझकर अगर देखें, पढ़ें, सुनें, फील करें, तो ऐसा लगेगा कि कहीं भी कोई कमी नहीं है, सब बहुत अच्छा है। यही था उस समय माहौल, सब कुछ अच्छा लगता था, कोई किसी को जज नहीं करता था कि अच्छा ये एक बाघ का बच्चा ले आया, अब मैं इसकी रिपोर्ट करूंगा, पुलिस को बताऊंगा। ऐसी जेलसी फैक्टर्स ये सब कुछ कुछ भी नहीं होता था दोस्तों, क्योंकि बात ही तो कुछ ऐसी है लगभग 150 साल पुरानी। तो जब ये चीज़ हुई तो जो वो बच्चा था, अब वो तो एक बाघ का बच्चा था, वो तो इतनी तेज़ी से बड़ा हो रहा था। मात्र एक महीने में ही दोस्तों वो अपनी माँ जितना हो गया था। माँ मतलब कि जो उस समय उसकी जो वो भूटिया फीमेल डॉग थी वही उसकी माँ थी। वो उतना बड़ा हो गया था और धीरे धीरे तो वो 3-4 महीने में तो वो इतना बड़ा हो गया कि उसे देखकर भी डर लगने लगा। जो भूटिया उसकी माँ थी वो भी उसके सामने एकदम छोटी लगने लग गई थी और इन लोगों को भी काफ़ी डर लगने लगा था। लेकिन डर इन द सेंस कि कहीं वो स्क्रैच ना मार दे या कहीं वो कुछ इस प्रकार की हरकत ना कर दे, ऐसा नहीं कि वो इनको खा जाएगा। तो अब वो बाघ का जो बच्चा था वो कहाँ टिकने वाला था इस छोटे से घर के अंदर। वो तो कई बार शाम के समय निकल जाता और 3-4 घंटे के बाद फिर वापस आ जाता। जब ये जो फीमेल डॉग थी ये भौंकती तो उनको पता चल जाता कि वो वापस आ गया है। दोस्तों धीरे धीरे समय बीत रहा था। जब वो 6 महीने का हो गया, अच्छा खासा वो बाघ बन गया, तो वो इनके घर के बिल्कुल बाहर ही बैठा रहता और शाम होते ही निकल जाया करता, घूम फिर के रात भर इधर उधर जाता और कई बार वापस आता, कई बार नहीं भी आता। समय बीतता रहा, 1 साल हो गया।
एक साल के बाद अब वो ऐसा गया कि उसने आना बंद कर दिया, लेकिन वो अब भी आता था, इन्हें पता था, परंतु ये घर से बाहर नहीं निकलते थे क्योंकि पता नहीं किस प्रकार का उसका बिहेवियर हो, कैसी उसकी नेचर बन गई हो। वो रात में कई बार आता और इनको कैसे पता चलता? इनको तब पता चलता जब वो भूटिया जो फीमेल डॉग थी वो भौंकती, भौंक कर वो बाहर भाग कर जाती, जंगल के भीतर चली जाती, वहां उसकी घंटी की आवाज आती। मतलब साफ था कि वो बाघ आता था और वो इसे बुलाता था। उसकी माँ को, उसकी मुंह बोली माँ, जो भी आप लगा लीजिए, हम तो रिश्ते बनाने में लगे रहते हैं, परंतु ये कुदरत के रिश्ते होते हैं, इसे हम नाम देने में लगे रहते हैं इंसान लोग, परंतु ये रिश्ते कुछ ऐसे होते हैं जिनका कोई नाम नहीं होता। तो एक रोज की बात है, तो इन्होंने बताया कि जो ज्ञान था, ज्ञान ने एक रात को जब ये बाघ जंगल से आया तो ये जो इनकी भूटिया डॉग थी ये भागती हुई गई। इन्होंने सोच लिया था कि इस बार जब इसकी घंटी की आवाज आएगी तो मैं जरूर देखूंगा। दोस्तों हैरान रह गए थे ये जब इन्होंने शाम के समय उस डॉग को भागते हुए देखा। इन्होंने उस डॉग का थोड़ी देर तक पीछा किया। इनकी आंखें फटी की फटी रह गई थी जब इन्होंने देखा कि एक विशाल काय बाघ वो बन चुका है और इस भूटिया डॉग का मुंह चाट रहा है, ये उसका मुंह चाट रही है। वो उससे मिलने के लिए आता था। उन्होंने कहा कि लगभग दो साल तक यही सिलसिला चलता रहा और एक रोज की बात है, जो वो फीमेल डॉग थी उसकी मृत्यु हो जाती है एक जहरीला सांप काटने के कारण। जब उसकी मृत्यु हो गई, ये उसको लेकर जाते हैं और जंगल के भीतर ही उसे दबा देते हैं। उस दिन के बाद ज्ञान जी ने ये बताया कि कभी भी उस बाघ ने इनको दर्शन नहीं दिए, वो कभी भी इनके घर के आसपास नहीं आया। हो सकता है वो आया भी हो, जब उसने देखा कि कोई भी अब भागता हुआ नहीं आता, ना उसकी जो वो माँ थी उसकी गले की घंटी बजती है और ना ही वो उसको मिलने के लिए भागती हुई जंगल में आती है। उसने आना बंद कर दिया और कभी भी उसने इस जो एरिया था इन घरों का, यहाँ पर किसी भी मवेशी को नहीं मारा, किसी भी व्यक्ति को कभी कोई हार्म नहीं किया और उसके बाद वो कभी दिखा भी नहीं। शायद उसने अपना एरिया ही बदल लिया था। अब वो बहुत बड़ा विशाल काय बन गया था। लेकिन जब ये कहानी मेरे को रावत अंकल सुना रहे थे, मेरी आंखों से आंसू गिरने लगे कि इतनी इतनी अद्भुत, इतनी सच्ची और इतनी प्यारी ये कथा है।
दोस्तों, हम लोग अब इतने इंटेलिजेंट हो गए हैं ना, जो हम लोग 2023-24 में हैं, internet, phone, high speed, one G B, two G B, three G B, पता नहीं क्या क्या, कितने जी बी के उस माहौल में हम हैं। फाइव जी लग रहे हैं, सिक्स जी लग रहे हैं। तो कहीं ना कहीं एक इमोशनल फैक्टर ख़त्म होता जा रहा है लोगों के अंदर। अब हम लोग कोई भी हमें कोई चीज़ बताता है तो हम कहते हैं कि नहीं, तू तो झूठ बोल रहा है, ऐसा तो हो ही नहीं सकता, ये तो है ही नहीं। चलो गूगल करो, गूगल में देखो, टाइप करो, ये मिलता है कि नहीं। अगर गूगल में नहीं मिल रहा तो तू झूठ बोल रहा है, अगर गूगल में मिल गया तो तू सच बोल रहा है। क्या गूगल, जो कि शायद 2002 या जब भी आया था, मुझे एग्जैक्टली नहीं पता कि इसकी डेट क्या थी, या 1996 या 2000 के आसपास जब भी था, खैर वो मुद्दा नहीं है। तो क्या उससे पहले कुछ नहीं था क्या? उससे पहले कोई सच्चाई नहीं होती थी? उससे पहले क्या ज़िंदगियां नहीं चलती थी, या अभी चलने लगी हैं गूगल के आने के बाद? तो हर चीज़ को ऐसे नहीं तोलते मोलते मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरे बहनों। जो डेटा भी अगर हम देखें तो कई ऐसी कई ऐसी कहानियां हैं, कई ऐसे डेटा हैं जो गूगल के ऊपर भी पड़े हैं, जिसमें जो किसी का बच्चा किसी ने पाला, कोई माँ किसी के बच्चे को दूध पिला रही है, कहीं तो टाइगर के कब्स को भी डॉग्स ने दूध पिलाया है, फीमेल डॉग्स ने। कई बार हिरन के बच्चे को किसी गोरिल्ला माँ दूध पिला रही है। कई बार Instagram के ऊपर हम लोग भी देखते हैं, रील्स आती हैं कि एक मुर्गी है, मुर्गी के साथ एक छोटा डॉग का जो बच्चा है वो खेल रहा है, उसके ऊपर बैठ रहा है, जा रहा है। अद्भुत है दोस्तों, कुदरत अद्भुत है। गूगल तक सीमित नहीं है कुदरत, इनसे हमें बाहर निकलना चाहिए। ऐसी अद्भुत अद्भुत कहानियां दोस्तों छुपी हुई हैं, छुपी हुई हैं दोस्तों, और वो आपके लिए लेकर आने का काम मेरा है। लेकिन आपका काम याद है, आपका क्या काम है? आपका काम है प्यारे प्यारे बहुत ही सुंदर सुंदर कमेंट्स छोड़ना। अगर ये कहानी आपके दिल को छू रही है, इसको सुनकर आप मेरे साथ सच में डेढ़ सौ साल पीछे चले गए थे, तो सुंदर सुंदर कमेंट्स करिए दोस्तों। अच्छा, एक चीज़ आप लोगों ने शायद नोटिस करी होगी कि मैं आपको कमेंट्स करने के लिए काफ़ी ज़्यादा बोलता हूँ। उसका क्या कारण है? ना मैं आपको ये बोलता कि आप लाइक कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए और या मुझे व्यूज़ दीजिए। दोस्तों देखिए, मुझे ना तो व्यूज़ से कोई मतलब है, मैं आज आपको अपने सच्चे दिल की बात बताता हूँ। चाहे मुझे एक हज़ार लोग सुने या बीस हज़ार सुने या सौ लोग सुने, मुझे उससे, मैं पहले भी आपको बताया है, ना तो मुझे व्यूज़ चाहिए, ना मुझे आप सब्सक्राइब करें ना करें।
लेकिन जो मेरा मेन जो मकसद होता है वो होता है कि जानना आप लोगों के बारे में कि कौन-कौन मेरी इस कहानी को सुनता है, कहाँ-कहाँ से लोग कहानियों को सुनते हैं, मैं उनको जानना चाहता हूँ। उसका ज़रिया क्या है? उसका ज़रिया कमेंट्स हैं दोस्तों। मेरे कई मेरे जो लोग शुरू से कमेंट्स कर रहे हैं उनके साथ इतने अच्छे रिलेशन हैं कि वो Instagram के ऊपर भी मुझसे बातें करते हैं, हम लोग वॉइस नोट्स शेयर करते हैं, और जिनके बारे में मैं बता रहा हूँ उनको पता होगा अगर वो सुन रहे हैं ये कहानी तो, कि मैं कितनी बार वॉइस नोट्स पर उनसे बातें करता हूँ। एक रिलेशन बनता है दोस्तों। कोई फ़ायदा नहीं है मेरा कि मेरे को कोई, कोई 3-4 करोड़ रुपए मिलते हैं कि मैं आपसे कमेंट्स करवाता हूँ। नहीं दोस्तों, ऐसा कुछ भी नहीं है। एक फैमिली बनती है कमेंट से। जैसे मान लो 5000 लोगों ने स्टोरी सुनी, कमेंट्स सिर्फ मुझे मिलते हैं 100, 200, 200 लोगों को ही मैं जान पाया। मैं चाहता हूं दोस्तों कि मैं उन 5000 के हज़ार लोगों के बारे में जानता हूं, क्योंकि तभी तो एक बॉन्ड बनता है फैमिली का। तभी मैंने व्हाट्सएप पर भी ग्रुप शुरू किया हुआ है, Instagram पर भी मैंने कहा है कि आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ मैं आपको बुलाता हूँ। और यहाँ पर जब आप मुझे कमेंट्स करेंगे तो मैं जान पाऊँगा कि हाँ, कितने लोग कहाँ से, कहाँ कहाँ से सुन रहे हैं। तो दोस्तों बस आखिर में यही बात कहना चाहूँगा कि जो भी ये स्टोरी सुने आज और जिनको ये स्टोरी छुए दिल को, जिनकी आंखें हल्की सी नम हो थोड़ी देर के लिए भी, तो कमेंट्स छोड़िए, अपने बारे में बताइए आप कहाँ से स्टोरी को सुन रहे हैं और कैसा आप फील करते हैं। क्या आपके आसपास भी इस प्रकार के कुछ मुद्दे हैं, कुछ स्टोरीज हैं, कुछ इंसिडेंट्स हैं, ये बताइए ना। एक फैमिली बनाइए ना दोस्तों, मेरे साथ आप जुड़िए। मैं इतना जो सारा रिसर्च किया है, जितना निचोड़ मैं आप लोगों के लिए तो लेकर आया हूँ, तो आप लोग भी तो मेरे साथ जुड़ सकते हैं। और उसका एक ही ज़रिया है कमेंट सेक्शन। कमेंट्स में आप भर दीजिए, भर दीजिए दोस्तों। मत सोचिए कि क्या होगा क्या नहीं होगा, बस कमेंट्स करके आप बताइए आप कौन हैं। उम्मीद करता हूँ आपको ये वाली सीरीज़ काफ़ी पसंद आ रही होगी दोस्तों। मेरे दोस्तों, आपकी रात शुभ हो, गुड नाइट, शब खैर और शुभ रात्रि।